हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग एसपीडी के रेलवे सामान्य विज्ञान के अंतर्गत प्रैक्टिस सेट 111 के सभी प्रश्नों को इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर किसका होता है? तो याद रखेंगे मुंह का। भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर मुंह का कैंसर होता है। अगला प्रश्न है, मूत्रालय के नज़दीक एक खास तरह की बदबू आती है, यह बदबू किस गैस की मौजूदगी के कारण आती है? तो किस गैस की मौजूदगी के कारण? तो याद रखेंगे अमोनिया गैस के मौजूदगी के कारण। अब अगला प्रश्न है, लोटस, जावा और एकल संबंधित है किससे? तो ये तीनों जो हैं वह कंप्यूटर विज्ञान से संबंधित है। किससे? कंप्यूटर विज्ञान से। अगला प्रश्न है, सोडियम बाइकार्बोनेट या बैंक बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो याद रखेंगे सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है NaHCO3। क्या है? NaHCO3। अगला प्रश्न है, हमारे शरीर में उपापचयी को नियंत्रित करने वाला हार्मोन कहाँ से निकलता? तो यह जो है अवटु ग्रंथि से निकलता है। कहाँ से? अवटु ग्रंथि से। अगला प्रश्न है, कार के बैटरी में उपयोग किया जाता है, क्या उपयोग किया जाता? तो कार की बैटरी में सल्फ्यूरिक अम्ल का उपयोग किया जाता है। किसका? सल्फ्यूरिक अम्ल का। अगला प्रश्न है, बस ड्राइवर के पश्च शीशा अर्थात साइड मिरर के रूप में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता? तो याद रखेंगे उत्तल दर्पण का। साइड मिरर के रूप में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, इसमें से कौन एलर्जी वर्ग के रोग नहीं है? तो कौन से? तो इसका सही उत्तर है चेचक। चेचक जो है वह एलर्जी वर्ग के रोग नहीं है। अब अगला प्रश्न है, सर सी वी रमन को 1930 में नोबेल पुरस्कार से किस खोज के लिए सम्मानित किया गया था? तो इसका सही उत्तर है रमन प्रभाव के लिए। किस खोज के लिए? रमन प्रभाव के लिए। अगला प्रश्न है, बासी मक्खन से दुर्गंध किसके कारण आती है? तो याद रखेंगे बासी मक्खन से दुर्गंध ब्यूटेरिक एसिड के कारण से आती है। किसके कारण से? ब्यूटेरिक एसिड के कारण से। अगला प्रश्न है, लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण कार्य में कौन सहायक होता है? तो इसका सही उत्तर है लोहा। कौन? लोहा। अब अगला प्रश्न है, कैंसर के उपचार के उपयोग में किस समस्थानिक का प्रयोग होता है? तो इसका सही उत्तर है कोबाल्ट सिक्सटी का। किसका? कोबाल्ट सिक्सटी का। अगला प्रश्न है, राइबोसोम की खोज किसने की थी? तो याद रखेंगे राइबोसोम की खोज पैलेड ने किया था। किसने? पैलेड ने। अगला प्रश्न है, पाचन, उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के कार्यविधि में कौन सहायता करता है? सॉरी, कौन सहायक होता है? तो इसका सही उत्तर है सोडियम। सोडियम जो है पाचन, उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के कार्यविधि में सहायक होता है। अगला प्रश्न है, अरक्तता रोग के उपचार में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? तो याद रखेंगे एफ ई फिफ्टी नाइन का। ठीक है, एफ ई मतलब यहाँ लोहा है, तो एफ ई फिफ्टी नाइन का प्रयोग अरक्तता रोग के उपचार में किया जाता है। अगला प्रश्न है, लाइसोसोम के खोजकर्ता कौन है? तो याद रखेंगे लाइसोसोम के खोजकर्ता है सी डी डूबे। कौन है? सी डी डूबे। अगला प्रश्न है, कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? तो इसका सही उत्तर है पोटेशियम से। कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण पोटेशियम से किया जाता है। अगला प्रश्न है, सजीव कार्बनिक वस्तु की आयु को निर्धारित करने के लिए किस विधि का प्रयोग करते हैं? तो इसका सही उत्तर है कार्बन चौदह विधि का। किसका? कार्बन चौदह विधि का। अगला प्रश्न है, जीव द्रव के खोजकर्ता कौन है? तो याद रखेंगे जीव द्रव के खोजकर्ता है डुजाड्रिन। कौन? डुजाड्रिन। अगला प्रश्न है, थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण किससे किया जा सकता है? तो याद रखेंगे थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण आयोडीन से किया जा सकता है। किससे? आयोडीन से। अगला प्रश्न है, भारत की प्रसिद्ध लैगून झील चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ओडिशा में। किस राज्य में? ओडिशा में। अगला प्रश्न है, अनाज के परिरक्षण में समानतः किसका प्रयोग किया जाता? तो इसका सही उत्तर है सोडियम बेंजोएट का। किसका? सोडियम बेंजोएट का। अगला प्रश्न है, साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्टप्राय पशु पाया जाता है किस राज्य में स्थित है?
तो यह जो है केरल राज्य में स्थित है। किस राज्य में? केरल में। अगला प्रश्न है, आँख के वर्ण दर्शन अर्थात कलर विजन किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? किसकी मौजूदगी से? तो याद रखेंगे शंकु की मौजूदगी से। किसकी मौजूदगी से? शंकु की मौजूदगी से। अगला प्रश्न है, मानव में गुर्दे का रोग किस प्रदूषण से होता है? तो इसका सही उत्तर है कैडमियम के प्रदूषण से। किस प्रदूषण से? कैडमियम के प्रदूषण से। अगला प्रश्न है, भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता? तो इसका सही उत्तर है 24 प्रतिशत भाग पर। कितने प्रतिशत भाग पर? 24 प्रतिशत भाग पर। अगला प्रश्न है, प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है? तो इसका सही उत्तर है पेप्सिन। कौन? पेप्सिन। अगला प्रश्न है, किसी वृक्ष सॉरी किसी वृक्ष के आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता? तो इसका सही उत्तर है वलय के आधार पर। किसी वृक्ष के आयु का निर्धारण वलय के आधार पर किया जाता है। अगला प्रश्न है, कोई नाव डूब जाएगी जब वह पानी अपने भार के क्या करेगी? तो अपने भार के बराबर हटाएगी तो कोई नाव डूब जाएगी। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन होता है किससे? तो मानव शरीर में डिहाइड्रेशन जल की कमी से होता है। किसकी कमी से? जल की कमी से। अगला प्रश्न है, मांसपेशियों के संचालन एवं तंत्रिका तंत्र की कार्यविधि में सहायता किस खनिज लवण के द्वारा किया जाता? तो याद रखेंगे मैग्नीशियम के द्वारा। किसके द्वारा? मैग्नीशियम के द्वारा। अगला प्रश्न है, औद्योगिक शहरों को प्रदूषित करने वाला घना धूल और SO2 युक्त कोहरा क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर है धूम कोहरा। क्या कहलाता है? धूम कोहरा। अगला प्रश्न है, कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? तो इसका सही उत्तर है विटामिन डी। कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषक में सहायक है? तो याद रखेंगे विटामिन डी। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।